बोला था ना, सलार इज समथिंग एल्स मेरे भाई। गूज़बम्प्स गूज़बम्प्स भाई। Salute to Prabhas, salute to PrashanthNeel, Prithviraj, बाप लेवल फाड़ू। मैं पहले से ही बोल रहा था आपको कि सलार जो फिल्म है ये कुछ बहुत अलग लेवल है भाई। द जो बाहुबली 2 में छोड़ के गया था ना प्रभास, वो सलार से वो कमबैक वापस आएगा भाई। पहले से ही समझ आया था भाई। मैं, मुझे आज भी याद है, देखो ये ट्रेलर देखने के बाद मैं इतना सरप्राइज इसलिए नहीं हूँ क्योंकि बाप लेवल होने वाला है। ट्रेलर 1 और ट्रेलर 2 में ज़मीन आसमान का डिफरेंस होगा, ये तो मैं पहले भी बोला था। और मैं तो ट्रेलर 1 से ही ऑलरेडी इम्प्रेस था, ट्रेलर 2 का सवाल ही नहीं आता है। बट ट्रेलर 2 देखने के बाद जो एक्सपेक्टेशन मुझे थी ऑलरेडी, वो इसने ऑलरेडी पूरी कर दी थी यार पार्ट, अ, ट्रेलर 1 में ही। तो ट्रेलर 2 तो बोनस था। तो बात यही है ना भाई कि देखो, it's not about blind fans जो रहते हैं ना, वैसा नहीं चाहिए आदमी ने। मैं पहले से ही बोला था कि साहो में मुझे उतना दम दिखा नहीं था, ना आदि पुरुष में ना राधे श्याम में। अरे जिस आदमी की 600 करोड़ कमाने वाली फिल्में फ्लॉप हो सकती है, उसका स्टारडम लेवल क्या है भाई। तो <clears throat> जिस आदि पुरुष साढ़े चार सौ पाँच सौ करोड़ जा सकती है फ्लॉप होने के बाद, तो जो मूवी हिट सुपर हिट नहीं बल्कि जो ब्लॉकबस्टर जाएगी वो तो के जी एफ 2 को ही टक्कर देगी ना भाई। We have to think worldwide collection of 1500 crore, 1400 crore. के जी एफ 2 का कितना है, 4 नंबर पे ना वो। ये दंगल का इन लोगों ने फेक दिखा दिया है, 400-500 करोड़ कमाया था बोले चाइना में, तो वो 2000 करोड़, वो 1800 करोड़ पे बाहुबली है, 3 नंबर पे पूरे भारत में है टॉप पे आर आर आर, 4 नंबर पे के जी एफ 2, I think 5 पे जवान और 6 पे है पठान। तो भाई के जी एफ 2 4 पे है, के जी F 2 is in danger, PrashanthNeel you are in danger versus PrashanthNeel versus PrashanthNeel चल रहा है यहाँ पे। So he is not in danger. अगर डेंजर में होता भी है प्रशांत नील तो इट्स अ गुड न्यूज़ भाई। इसका हाइप इस ट्रेलर की वजह से बढ़ेगा, इसमें कोई शक नहीं है। एंड <clears throat> मैं इतना ही बोल रहा हूँ, ये प्रभास का असल कमबैक है। मैं एक भी बार नहीं बोला था आदि पुरुष के वक्त कि इसका कमबैक है ये। मैं ना राधे श्याम के वक्त बोला था और साहो के वक्त मैं कुछ भी नहीं बोला था, क्योंकि उस टाइम पे मैं था ही नहीं यूट्यूब पे। तो हाँ, आदि पुरुष के वक्त और राधे श्याम के वक्त मैं बोला था राधे श्याम नहीं चलेगी, ओपनली बोला था मैं, तो वो पहले से ही पता था। पर भाई सलार को लेके बहुत पहले से ही मैं बोलते आया हूँ कि ये चलेगी और अपने प्रेडिक्शन सही हुए आज तक, क्योंकि ये ऐसा लगता है कि ये मूवी जो ट्रेलर देखने के बाद तो मैं पहले, अब तो मैं क्लियर बोल रहा हूँ, जहाँ से बाहुबली 2 को छोड़ दिया था ना प्रभास ने, तो बाद में एक गलत एक एरा आया था, उसके बाद वापस कमबैक एरा आ रहा है उसका। सो बाहुबली 2 रेशियो के बाद में आप सलार को ही कंपेयर करो। कुछ है भाई, मैं पहले से ही बोला था, कुछ ऐसा मास लाओ ना भाई जो ऑडियंस चाहती है आपकी। और तेलुगु में भाई Prabhas Prabhas को बीट करेगा तेलुगु में, देख देख लेना। मलयालम का आप टेंशन ना लो भाई, मलयालम मलयालम Kannada और तमिल में भी ये तगड़ा करेगी, और हिंदी में तो भाई ये सेकंड नंबर पे बेस्ट करेगी। I think <clears throat> मेरे अकॉर्डिंग तेलुगु में सबसे ज़्यादा करेगी। क्या पता भाई हिंदी ऑडियंस को बाद में अगर क्लिक हो गई ना तो ये हिंदी में भी बहुत तगड़ा, ज़्यादा ही तगड़ा कर देगी, क्योंकि आपको भी पता है कि बाहुबली के वक्त क्या हुआ था, किसी ने सोचा ही नहीं था। करण जौहर ने इसके राइट्स ले लिए थे, बाद में मज़ा आया था, वो फील आने लगा है यार। अब बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है भाई, और ये ट्रेलर टू देखने के बाद मज़ा आ गया। एंड सुना है Prabhas वर्सेस Prabhas होने वाला है पार्ट टू में, कितना सही है वो तो भाई देखते हैं, एंड क्रेडिट्स में पता चलेगा कि रॉकी भाई आने वाले हैं या Prabhas का कुछ अलग या सलार टू के बारे में अपडेट आएगी। मुझे तो अभी भी लगता है कि ये कनेक्ट कर ही रहे हैं वैसे भी यूनिवर्स को। आपको क्या लगा, कैसा लगा ट्रेलर, कमेंट्स में बताइए।